नमस्कार, आपका स्वागत है Authors एंड Books के इस लेटेस्ट एपिसोड में। The nationalist view पर Authors एंड Books के इस लेटेस्ट एपिसोड में हमारे साथ आज हैं प्रोफेसर धीरज शर्मा। धीरज जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार।
और नमस्कार। और Dheeraj ji Indian Institute of Management रोहतक में निदेशक पद पर हैं। वैसे वो इससे पहले जो है Indian Institute of Management Ahmedabad में थे। आज हम उनकी जिस पुस्तक पर बात करने जा रहे हैं वो बड़ी दिलचस्प पुस्तक है और किताब का नाम है फिल्में और संस्कृति। ये वो पुस्तक है जिस पर हम बात करेंगे, ये किताब पर बात करेंगे, भारतीय मूल्यों का प्रचार या दुष्प्रचार। प्रभात प्रकाशन ने इसे प्रकाशित किया है और 400 रुपये इसकी कीमत है। सभी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स पर भी ये उपलब्ध है और प्रभात प्रकाशन से भी आप इसे मंगवा सकते हैं। धीरज जी की अब तक 10 पुस्तकें प्रकाशित हो चुकी हैं, 150 से अधिक शोध पत्र उन्होंने लिखे हैं और बहुत सारी कंपनियों के साथ भी जो है जुड़े हुए हैं और मैनेजमेंट के क्षेत्र में एक बहुत बड़ा नाम है। लेकिन मैनेजमेंट की शायद टेक्निक्स को या जिसको आप कहें कि खास साइंटिफिक मेथोडोलॉजी के साथ पहली बार Bharat में किसी ने फिल्मों का इस प्रकार से गहन अध्ययन किया होगा कि इन फिल्मों के माध्यम से भारतीय मूल्यों का प्रचार हो रहा है या दुष्प्रचार। और धीरज जी से हम पहला सवाल पूछेंगे कि धीरज जी, ये जो फिल्में और संस्कृति और अभी किताब के अंदर जो आपने लिखा है उसके विषय में भी हम बात करेंगे, लेकिन what was the trigger point कि ये जो पूरी स्टडी, और थोड़ा सा हमें ये बताएं कि स्टडी की मेथोडोलॉजी क्या थी, क्या कोर क्या है इस पूरी किताब का।
देखिए, इसका ट्रिगर तो there are multiple triggers, but सबसे पहला जो ट्रिगर इसका था वो मैं जब यूएस में लुइजियाना में प्रोफेसर था तो वहाँ सॉरी स्टूडेंट था वहाँ पर मैं, तो मेरे साथ कुछ पाकिस्तानी स्टूडेंट्स होते थे। तो वो पाकिस्तानियों की जो हिस्ट्री है ना वो बड़ी डाइल्यूटेड और बड़ी उसमें हमारे फ्रीडम फाइटर्स का कोई जिक्र नहीं है। तो मैंने उनको, अपने पाकिस्तानी दोस्तों को एक दिन अपने घर में बुलाया, मैंने उनको एक फिल्म दिखाई गांधी, जो कि रिचर्ड एटनबरो ने फिल्म बनाई थी। आप मानेंगे जी कि वो फिल्म देखने के बाद हमारे जो 3 या 4 पाकिस्तानी मित्र थे वो खुद उनकी आंखों में आंसू आ गए। वो कहते हमें तो किसी ने बताया नहीं। तो पहली बार मुझे ये लगा कि इतना एक फिल्म का असर है एक व्यक्ति विशेष के बारे में और एक Bharat देश के बारे में, तो कितना असर होगा। दूसरा ट्रिगर पॉइंट था सन 2015 में जब मैंने इस किताब के ऊपर काम शुरू किया। वो था कि मैं फिल्में देख रहा था और मैं अपने IIM Ahmedabad में बच्चों के ऊपर फिल्मों का प्रभाव देखता था।
वो क्या कपड़े पहनते हैं, किस तरह से वो बात करते हैं, कौन सी नई फिल्म का जिक्र हो रहा है, और कैसे एक विचारधारा में बदलाव आया Bharat देश में, Bharat देश की एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस में, उनकी सोच में, और उसमें एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन फिल्मों का रहा। तो ये ट्रिगर पॉइंट्स में मैंने पहली अपनी स्टडी पब्लिश की थी 2015 या 16 में, अब मुझे एग्जैक्टली याद नहीं, पहली स्टडी निकली इसमें से। उसके बाद फिर हर साल हम कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ स्टडी करते रहे और फाइनली भगवान की कृपा से 2021 में सब कंक्लूड हो गए, हमने किताब में डाल दिया।
धीरज जी, जो आपने कहा कि ट्रिगर पॉइंट आपने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया, आपने Bollywood को, जहां तक मेरी जानकारी है, मूलतः कंपैरेटिव स्टडी के लिए Bollywood को ही आपने चूज किया है, जो है अन्य भारतीय भाषाओं की फिल्में शायद नहीं है इसमें, और लेकिन कमोबेश बेसिकली तो आपने एक बड़ी Bollywood और रूढ़िवादिता ये जो है इसके ऊपर एक आपका पूरा फिल्में और रूढ़िवादिता, तो Bollywood किस तरीके से, जैसे मैं एक कोट कर रहा हूँ आपकी किताब से, ये पृष्ठ नंबर 61 से है कि, और ये बड़ी दिलचस्प बात है जिसे हम बड़ी आइडियल मूवी मानते रहे हैं, उसके बारे में आपने एक बड़ा इंटरेस्टिंग एस्पेक्ट बताया कि अक्षय कुमार की फिल्म मिशन मंगल में एक युवा आत्मनिर्भर हिंदू महिला को बेतरतीब महिला के तौर पर दिखाया गया है, जो कि समाज में बेमेल है। उसी फिल्म में एक मुस्लिम महिला को समाज में दबा कुचला तलाकशुदा दिखाया जाता है, जिसे उसके धर्म के चलते किराए पर घर नहीं मिल पाता। इस तरह धार्मिक समूहों की तोड़ मरोड़ कर प्रस्तुति से समाज में तनाव और ध्रुवीकरण को बढ़ावा मिलता है। इसके बाद आपने एक सुल्तान अहमद की फिल्म गंगा की सौगंध के बारे में भी आपने रेफरेंस दिया है। और फिर आप मदर India में सुनील दत्त की जो एक बड़ा कल्ट भूमिका मानी जाती है, आपने उसको भी एनालाइज किया। सुपर 30 में ऋतिक रोशन और उड़ता पंजाब में फिल्म आलिया भट्ट की खेती है मजदूर की भूमिका, ये सभी नस्लीय और वर्गीय रूढ़िवाद के नमूने हैं, यानी कि बेसिकली एक रेशियल डिस्क्रिमिनेशन और एक बड़ा क्लास कॉन्शियसनेस के साथ चीजों को दिखाना। तो ये आप इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन करें, क्या Bollywood में चल रहा है सब, ये क्या ट्रेंड इमर्ज हो रहा है?
देखिए जी, क्या है कि मुझे ऐसा लगता है कि एक देश की जो ताकत आती है उसके जो नागरिक हैं उनके आत्मविश्वास से, और आत्मविश्वास नागरिकों का आता है जब उनकी अपनी पहचान, जिसे हम आइडेंटिटी कहते हैं, उनकी पहचान सशक्त हो। मुझे ऐसा लगता है, ये मेरे विचार हैं कि शोध करने के बाद, ये जो शोध है Bollywood की फिल्मों ने हमारे देश के नागरिकों की आत्मविश्वास को बहुत चोट पहुंचाई है।
हमारे देश में 80%, 80-82%, एक जमाने में तो 84% हिंदू थे और अभी भी 80% के ऊपर हिंदू हैं। हिंदुओं की एक विचारधारा है जो हमारे देश से जो मुसलमान भी या क्रिश्चियन भी, वो भी हिंदू विचारधारा, वो कन्वर्ट होके या कैसे भी उनके धर्म परिवर्तन होने के बाद उन्होंने अडॉप्ट कर लिया, ठीक है। परंतु हमारे जो मूल तत्व हैं वो भारतीय तत्व हैं। उन भारतीय तत्वों को जो उनकी प्रेजेंटेशन रही है, आपने इतनी फिल्मों का जिक्र किया, मैं एक फिल्म का उदाहरण और दे देता हूं जो कि नई फिल्म है, आपके जो देखने वाले हैं उनको रिलेट वो ज्यादा जल्दी कर पाएंगे। उसके ऊपर भी मेरा एक पूरा एक वो शोध है। एक फिल्म सलमान खान की फिल्म आई थी India और पाकिस्तान के बेसिस के ऊपर, कि एक लड़की है, वो लड़की जो है वो India में आ जाती है, छोटी सी बच्ची है, और
जी, Bajrangi Bhaijaan, I think Bajrangi Bhaijaan
आपने नाम ले दिया। तो उस फिल्म में ये दिखाया गया है कि वो लड़की India आती है और उसको एक हिंदू परिवार में वो लेकर आ जाते हैं। हिंदू परिवार वाले उस लड़की से बड़ा ही अलूफनेस, दूरी से उसका दूरी रखते हैं, उनमें वो प्रेम भाव नहीं है, दूरी है। परंतु उनके पड़ोस में जो पड़ोसी हैं उनके वहां खाना खाने चली जाती है, उसको भी वो दूरी से देखते हैं कि इसने नॉन वेजिटेरियन खाना खा लिया, ये कर लिया। वो वीजा लेने के लिए India के कॉन्सुलेट में जाकर जानकारी, वो भी डिस्टेंट हैं, अलूफ हैं। जो India का आदमी, Bharat का देश उस लड़की को दूसरी तरफ सुरंग से लेके जाता है, वो भी एक करप्ट आदमी है, मॉरली करप्ट, पैसा लेकर उस तरफ उसको भेज रहा है। परंतु पाकिस्तान में कोई करप्ट नहीं है। वहां का रेंजर सलमान खान को पकड़ लेता है, उस फिल्म में जो किरदार निभा रहे हैं सलमान खान, उसको पकड़ लेता है और उसको दो चार मार के और उसको वो सलामी लेके उसे कहता है, मैं तुम्हारी जबान के ऊपर तुम्हें जाने दे रहा हूं कि तुम जाओ पाकिस्तान में, तुम जिस मिशन पे आए हो। मतलब इतने दरिया दिली पाकिस्तान के रेंजर्स में है कि वो एक आदमी को जो इलीगल तरीके से वहां पे आया है, टनल से आया है, और टनल एक सुरंग, एक बहुत बड़ी बात होती है, सुरंग बन गई, उसकी खबरें आती हैं उसकी, वो वहां से निकला और रेंजर ने, वो अफसर रेंजर ने उसको कहा भी जाओ तुम, इतना दयावान हमारा पड़ोसी देश है और हम लोग जो है उनमें दया नहीं है। हमारे देश से जो दयावान आदमी है वो एक मूर्ख है, क्योंकि उसमें सलमान खान जी की जो आइडेंटिटी बनाई गई है वो ये दिखाई, वो बहुत ही मतलब you know he slow witted, मतलब वो इतने शार्प नहीं है। तो हमारा जो अच्छा आदमी है वो स्लो विटेड ही है। उसके बाद जी वो वहां जाते हैं, उनको जर्नलिस्ट मिल जाता है, वो भी उनकी मदद कर रहा है। फिर वो एक मस्जिद में जाके रहते हैं और मस्जिद में जो मौलवी साहब हैं वो उनको रहने देते हैं और मौलवी साहब जाते हुए उनको जय श्री राम कहकर भेजते हैं।
मौलवी साहब उनको जय श्री राम कह के भेज रहे हैं और वो वहां चले जाते हैं। उसके बाद वो घूमते घूमते स्वात पहुंच गए, कहाँ पहुंच गए, नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर पहुंच गए, India के कश्मीर के बॉर्डर पे आ गए। वहां से वो एंटर करते हैं तो पाकिस्तानी वहां से दरवाजा भी खोल देते हैं उनका वापस India आने के लिए। तो इसको अगर आप स्टडी जैसे हमने इसको किया, इसमें जो प्रोजेक्शन है वो भारतीय बड़े रूढ़िवादी हैं, परंतु पाकिस्तानी रूढ़िवादी नहीं है, वो उदार हैं। ये प्रोजेक्शन मेरे ख्याल से देश हित में नहीं है, ये मेरा विचार है और मुझे लगता है हमारे देश के नागरिकों के हक में भी नहीं।
बट कंसिस्टेंटली आपको लगता है कि कंसिस्टेंटली इसी तरीके के या कुछ अच्छे?
मैं रिवर्स नहीं, आप मुझे रिवर्स की फिल्म बता दीजिए कोई।
नहीं मैं जी,
कंसिस्टेंट ही है। अभी मैं लेटेस्ट फिल्म, आप मैं कई फिल्मों के उदाहरण, हम तो स्टडी अभी चलता ही जा रहा है और भी एक इसके बाद एक इसका पार्ट 2 निकालेंगे बुक का। अभी आप देख लीजिए कि ये अभी एक फिल्म आई थी एक साल पहले, गोलमाल सीरीज। गोलमाल सीरीज में कंटिन्यूअसली उसमें सारे किरदारों के जो नाम है वो हिंदू नाम है, परंतु जब उनके घर में कुछ खुशी होती है तो वो चर्च जाते हैं, कैंडल जलाते हैं, वो आरती नहीं करते। मैं ये कह रहा हूं चलो आप रिलीजन एंगल डालो ही मत, क्यों डाल रहे हो आप रिलीजन का एंगल? परंतु आप रिलीजन का एंगल डाल रहे हो, भारतीय मूल्यों को नीचा दिखा रहे हो कि हमारे यहाँ का आदमी मंदिर नहीं जा रहा है, वो चर्च जा रहा है, वो कहीं भी चला जाएगा, मंदिर नहीं। आप रिसेंट जो लास्ट गोलमाल की फिल्म जो मेरे ख्याल से एक साल पहले आई है, वो फिल्म स्टार्ट कैसे होती है? वो स्टार्ट ऐसे होती है कि एक आदमी मर गया है, उसकी आत्मा आई है और उसकी आत्मा परेशान है क्योंकि उसकी हिंदू लड़की ने एक मुसलमान से शादी कर ली है और वो उनसे उनका मिलाप करवा रही हैं। मुझे ये नहीं समझ आता कि ठीक है, आप इसमें कोई गलत बात नहीं है, आप दिखा दीजिए, परंतु आप उतनी ही उदारता से और उतनी ही टेनेसिटी से अगर हम कहें, जैसे उतनी सक्षमता से या उतने सुदृढ़ता से आप दूसरा भी दिखा दीजिए, दूसरा पक्ष भी दिखा दीजिए। क्यों नहीं दिखाया जाता? कंसिस्टेंटली नहीं दिखाया जाता।
तो आपको क्या लगता है कि वाई, मैं मतलब जो सवाल आपने रेज किया वो सवाल हमारे भी दिमाग में आता है, we are trying to explore an answer to this कि maybe some questions don't have straight answers, जो है कुछ सवालों के जवाब जो है वो आने में समय लगता है। और लेकिन आपको क्या लगता है कि जो इस पूरी Bollywood का जो फाइनेंस का सिस्टम है, क्योंकि हम जानते हैं कि अभी तो कहते तो है कि कॉर्पोरेटाइजेशन, लेकिन बहुत सारा पैसा जो है वो अंडरवर्ल्ड, जो कि एक मुस्लिम डोमिनेटेड अंडरवर्ल्ड था बेसिकली, और वहां से आ रहा था। दाऊद का बहुत सारा पैसा पहले Bollywood में लगा हुआ था।
और हम देखते हैं कि जो पूरा एक Bollywood का एज एन इंडस्ट्री जो पूरा स्ट्रक्चर है, क्या वो इस बात के लिए आपको लगता है रिस्पॉन्सिबल है कि एक particular kind of basically films जो हैं, फिल्म में एक पर्टिकुलर काइंड ऑफ स्टीरियोटाइप्स जो है वो किए जाते हैं, और जिस तरीके से हिंदुओं का चित्रण किया जाता है और मुस्लिम्स को हमेशा बड़ा ही उदार, और मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि वो नहीं है जैसा आपने कहा, तो स्टीरियोटाइप्स हैं, कोई फादर होगा तो वो ठीक ही होगा, कोई बनिया होगा तो वो बेईमान ही होगा ज्यादातर उस
नहीं, वो मैं वही कह रहा हूँ कि सारी बुराइयां Hindu Dharma में हैं और हिंदुओं में हैं। ये मुझे लगता है ये विचारधारा, इससे हमें दूर हटना पड़ेगा और Bollywood को भी दूर हटना चाहिए कि सारी बुराइयां Hindu Dharma में नहीं हैं, हिंदू चिन्हों में नहीं हैं, हिंदू धर्म को मानने वालों में नहीं है। ये सब बुराइयां सब में होती हैं, हिंदू में भी होंगी, मुसलमानों में भी होंगी, सिखों में भी होंगी, क्रिश्चियंस में भी होंगी। उनको जिस तरह आप उजागर करोगे, और पर्टिकुलरली India वर्सेस पाकिस्तान में जो एविडेंट चीज है आप उसके टोटली अगेंस्ट जा रहे हैं। परंतु आपका जो सवाल है उसका मैं जवाब देता हूं। उसके मुख्यतर मेरे हिसाब से किताब में लिखा भी है, उसमें उसके 2-3 रीजन हैं। सबसे पहले Bollywood as an industry, industry ही नहीं था, इसका इंडस्ट्री स्टेटस जो है वो अभी तक उसको, इंडस्ट्री जब बन जाता है तो उसमें फाइनेंस, ये वो 50 चीजें, ये सब चीजें जो ऑर्गेनाइज्ड फाइनेंस Bollywood में आना शुरू हुआ है वो पिछले कुछ सालों में ही आना शुरू हुआ है। उससे पहले तो अनऑर्गेनाइज्ड फाइनेंस था, और अनऑर्गेनाइज्ड फाइनेंस में जहां पर कैश और ऐसी चीजें चल रही हैं वहां पे ऑफ कोर्स तरह तरह के लोग उसको देश के विदेश के, चाहे वो कुख्यात लोग हों या डी कंपनी के लोग हों, वो फाइनेंसिंग में उसका रोल जरूर रहता है कि वो किस तरह से एक भारतीय को या एक भारतीय इंसान को, भारतीय मुख्य भारतीय धर्म को किस तरह उजागर करते हैं, वो उससे असर पड़ता है। परंतु दूसरा जो बड़ा ही इंपॉर्टेंट रीजन है वो ये है कि आप देखिए कि अगर पूरे Bharat को हम देखें तो Bharat में मेरे ख्याल से 140 करोड़ के करीब आज लोग हैं, और 140 करोड़ में से मुझे ऐसा लगता है कि 50% वो कहते हैं हमारी जो 65% पॉपुलेशन जो है वो अबव बिलो 35 है और 50% बिलो 18 है, ऐसे कहा जाता है, जिसका मतलब कि तकरीबन 700 करोड़ आदमी फिल्म देख रहा है। वो 700 करोड़ में से मेरे ख्याल से हर आदमी कुछ ना कुछ तरीके से, चाहे टीवी के जरिए, मोबाइल के जरिए, फिल्म तो सब लोग देख रहे हैं। परंतु पिछले 10 या 20 सालों में ज्यादा हमें थोड़ा चेंजेस दिखे, करेक्शन 30 सालों से, 30 एक सालों से जो हमारी रीजनल फिल्म इंडस्ट्रीज हैं वो काफी स्ट्रांग हो गई हैं।
तो Bollywood का जो दायरा है, देखिए आपके एंटरटेनमेंट के लिए एक फाइनाइट टाइम है आपके पास, उसमें कंपटीशन बढ़ गया। भोजपुरी इंडस्ट्री बहुत स्ट्रांगली आगे बढ़ी, मराठी फिल्म इंडस्ट्री बहुत ही स्ट्रांगली आगे बढ़ी, पंजाबी फिल्म इंडस्ट्री बहुत स्ट्रांगली आगे बढ़ी। उसके बाद साउथ में तो खैर पहले से ही उनका काफी स्ट्रांग इंडस्ट्री। तो ये जो पॉपुलेशन जो है, while population of people who were purely watching जो हिंदी फिल्में देख रहे थे वो नियंत्रित होती गई, कम होती गई, फिल्में ज्यादा बनने लग गई। तो अब पिछले 30 साल में इन्होंने डायस्पोरा को पकड़ना शुरू किया ज्यादा। अब डायस्पोरा कहाँ है? डायस्पोरा है पाकिस्तानी डायस्पोरा, बहुत बड़ा डायस्पोरा है जो कि ज्यादातर सिर्फ हिंदी ही फिल्में देख रहा है। पाकिस्तान में तकरीबन उनकी आबादी तकरीबन 20-22 करोड़ उनकी आबादी है, 25 करोड़ आबादी है, और तकरीबन 10-12 करोड़ पाकिस्तानी विदेशों में हैं। तो अगर आप आज एनालाइज करना शुरू करें पिछले 10 सालों की फिल्मों में, 10 साल में बहुत ज्यादा, 20 साल में थोड़ा और ज्यादा, तो एक फिल्म अगर मान लीजिए 100 रुपए कमा रही है तो उसका जो शेयर है विदेशी मार्केट से वो 2% से बढ़ते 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 आज की डेट में वो तकरीबन ऑलमोस्ट 12-15% जो है उसकी कमाई विदेश से हो जाती है। ये एक बहुत बड़ा रीजन है, उनको उस मार्केट को केटर करना है, उस मार्केट से उनको कमाई करनी है, तो वो Bharat के और भारतीयता की थोड़ी पिटाई करेंगे तो कमाई ज्यादा अच्छी हो जाएगी। और तीसरा जो रीजन ये है कि एक इनहेरेंट एलिमेंट है Bollywood में, जिनके अंदर भारतीयता को लेकर कुछ विशेष फीलिंग है। कुछ ऐसे लोग हैं और वो काफी इंपॉर्टेंट लोग हैं, और वो कंसिस्टेंटली एक पैटर्न से, एक सिस्टमैटिक तरीके से Bharat और भारतीयता से रिलेटेड जितनी चीजें हैं उनकी प्रोजेक्शन इस तरह से करते हैं जिससे कि उसके बारे में, हर चीज के बारे में एक प्रश्न चिन्ह लग जाए, चाहे वो शिवलिंग के ऊपर दूध चढ़ाना हो, चाहे वो माता की आरती करना हो, चाहे वो हिंदी में बात करना हो, चाहे वो हिंदी का प्रयोग कहीं करना हो, चाहे वो माथे पे तिलक लगाना हो, चाहे वो राखी का त्योहार हो, होली का त्योहार हो, वो उसको विशेष तरीके से प्रस्तुत करने का एक बहुत ही सुदृढ़ तरीके से एक उसके ऊपर काम होता है। तो ये 3-4 रीजंस हैं मेरे ख्याल से, ये जो कि मुझे लगता है, ये मेरे विचार हैं, तो ये मुझे लगता है कि ये रीजन है कि इन्होंने भारतीय मूल्यों का प्रचार जो है, जो कि अच्छा कर सकते थे। Bharat की सॉफ्ट पावर है। रशिया में मेरे ख्याल से अगर आप 1970s को पकड़ लीजिए और 80s को पकड़ लीजिए, तो निकिता क्रुश्चेव और गोर्बाचोव के बाद मिथुन चक्रवर्ती और राज कपूर ही पॉपुलर थे।
तो अगर अफगानिस्तान में अमिताभ बच्चन जी की एक फिल्म जो खुदा गवाह, वो आज तक वहां के लोग उसको, इजिप्ट में अमिताभ बच्चन जी के यूट्यूब वीडियोस अवेलेबल हैं, अमिताभ बच्चन जी इजिप्ट में जा रहे हैं और लोग उनके पीछे, साउथ अफ्रीका में, यूएई में, सऊदी में, हमारा एक परिचय था, आज हमारे ही लोग अपना परिचय नहीं कराना चाह रहे हैं।
जी, आपने बहुत अच्छी बात कही और आपने सॉफ्ट पावर की बात की। आपने अपनी किताब में भी इस विषय में एक चर्चा की है कि हॉलीवुड से हम लोग जो है वो सॉफ्ट पावर के मामले में क्या सीख सकते हैं, how Hollywood ने किस तरीके से, हॉलीवुड के माध्यम से अमेरिका ने किस तरीके से सॉफ्ट पावर का इस्तेमाल किया। और क्योंकि आपने हॉलीवुड की फिल्मों के साथ कंपैरेटिव अध्ययन जो है फिल्में और समाज उसको लेकर खासकर चैप्टर में एक डिटेल्ड आपने अध्ययन किया हुआ है, तो इसके विषय में आप थोड़ा सा बताएं।
मैं एक और उदाहरण पकड़ के आपको उसका एग्जाम्पल देता हूं। आप ये देखिए, जब हम छोटे थे, जब हम लोग छोटी उम्र के थे, तो हम लोग कॉमिक स्ट्रिप्स पढ़ा करते थे, कॉमिक्स पढ़ते थे। उस समय जो कॉमिक स्ट्रिप्स, भारतीय कॉमिक स्ट्रिप एक सशक्त रूप से आगे आता था। तो हम लोग बड़े हुए हैं, हम लोग बड़े हुए हैं चाचा चौधरी से, मधु मुस्कान से, हम लोग बड़े हुए हैं चंदा मामा से, हम लोग बड़े हुए हैं अमर चित्र कथा से। आज की डेट में, आज की तारीख में आप देखिए कि कार्टून्स का जो प्रयोग करके एक कल्चरल मैसेज, अगर आप शिनचैन को देख लीजिए, आप नारुतो को देख लीजिए, ये जापानीज कार्टून्स हैं। जापानीज ने कैसे अपनी कल्चरल वैल्यूज को प्रमोट किया है बच्चों के अंदर, ये सीरियल से कि हमारे यहाँ ये बच्चे देख रहे हैं उसको। तो सोसाइटी में अगर हम चाहते हैं कि हमारी जो इतनी सदियों की रची बसी स्ट्रॉन्ग आइडेंटिटी, जिसने हमें सैकड़ों वर्षों के इन्वेजन्स में भी सुरक्षित रखा, उसको हम नर्चर नहीं कर रहे, उसको हम पानी नहीं दे रहे। बच्चे क्या देख रहे हैं? बच्चे फॉरेन कार्टून्स ही ज्यादातर देख रहे हैं। कॉमिक स्ट्रिप्स जो हैं, जिनको कॉमिक स्ट्रिप्स को उन्होंने एक multi billion dollar industry create कर दिया। आपको पता है कि Marvel is almost, Marvel films को अगर आप मिला लें सारी, एवेंजर्स को और ये जो इनकी स्पाइडरमैन है, बैटमैन है, इन सबको आप मिला लें तो मेरे ख्याल से पिछले 20 सालों में इन्होंने कम से कम 50 बिलियन डॉलर की इंडस्ट्री, मार्वल कहता है कि it's a trillion dollar industry, not just films, उनकी टी शर्ट्स बिक रही हैं, उनकी कैप्स बिक रही हैं, उनकी गियर बिक रही है।
हमारी फिल्म इंडस्ट्री ने हमारे यहाँ किसी सुपर हीरो को क्यों नहीं बनाया? ये मेरा प्रश्न है Bollywood से कि हमारे यहाँ बहादुर और बेला नहीं हो सकते थे, हमारे यहाँ चाचा चौधरी नहीं हो सकते थे, हमारे यहाँ मधु मुस्कान से बबलू जासूस नहीं हो सकते थे, हमारे यहाँ से राजन इकबाल नहीं हो सकते थे, हमारे यहाँ से पिंकी नहीं हो सकती थी, हमने क्या किया? तो Bollywood का देखिए, हमने Bollywood को अपने सर पे रखा है, उनको हमने पद्मश्री दिए, पद्म भूषण दिए, कई बार तो उनको एक स्पेशल तरीके से हमने अपने हृदय में बसा के रखा, उनकी हम मान सम्मान में उनको हमने जो हमारे देश के सबसे ऊंचे वर्ग में हमने रखा। मेरे ख्याल से उनका भी कुछ फर्ज बनता है, उनका भी कुछ एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है उनकी कि वो उन्होंने पिछले 70 सालों में किसी भी कार्टून को एक अच्छी सीरीज के हिसाब से क्यों नहीं बनाया जिसमें कि वो मूलतः भारतीय गुणों को, भारतीय जो हमारे मूल तत्व हैं उनको क्यों नहीं दिखाया? ये प्रश्न है। तो मैं माफी चाहता हूं, आपके प्रश्न का जवाब मैंने प्रश्न से दिया।
कि मुझे लगता है कि जो बात आपकी जो है वो ठीक है, जैसे मैंने कहा कि ये शायद इस किताब का एक बहुत बड़ा, मुझे लगता है कि इसकी सार्थकता भी इसी में ये है कि ये और नए सवाल जो है वो खड़े कर रही है, क्योंकि हम ठीक सवाल पूछेंगे तो ठीक जवाब मिलेंगे। We'll get the right answers if we'll ask the right questions. तो ये मुझे लगता है कि इसके बाद मैं एक और इस पे मुद्दे पर आ रहा हूँ कि खासकर इसी से जुड़ा हुआ Hindutva को लेकर जो है वो बहुत ही नेगेटिव प्रोजेक्शन जो है वो हम देखते हैं। जैसे मैं आपकी किताब में से कोट कर रहा हूँ, ये प्रश्न नंबर 83 पे है कि डेविड में हिंदू पात्र, डेविड एक फिल्म जो थी, डेविड में हिंदू पात्र मालती ताई को एक ईसाई पादरी को पीटते हुए दिखाया गया है। सेक्रेड गेम्स बड़ी फेमस सीरीज थी, उस पर हम बात भी करेंगे अभी। में गणेश गायतोंडे को हिंदू आतंकवादी के तौर पर दिखाया गया है जो शहर पर बमबारी करने की योजना बना रहा है। और मिशन कश्मीर से लेकर हैदर तक मुसलमानों को पीड़ित और सताए समुदाय के रूप में दिखाया गया है। मुस्लिमों को पीड़ित और सताए गए लोगों के तौर पर दिखाना गलत नहीं है, लेकिन क्या यह जरूरी है कि हिंदू को बर्बर भी दिखाया जाए? और इसी के साथ मैं एक और सवाल भी जोड़ देता हूं कि खासकर सांप्रदायिक दंगों को लेकर Bollywood में किस तरीके के पूर्वाग्रह है, इसके विषय में भी इस पे यहाँ चर्चा की गई है। तो ये इसके विषय में धीरज जी आप बताइए कि ये Hindutva को इतना नेगेटिव, देखिए ये भी बड़े कमाल की बात है कि ये मुझे एक पैराडॉक्स भी लगता है, आप इसको अगर एक्सप्लेन कर पाए।
कि हम ये एक तरफ कहते हैं कि फिल्में समाज का प्रतिबिंब है, जो है समाज को प्रभावित भी करती हैं, लेकिन फिल्में समाज का एक अक्स है। और हम पूरे देश में एक Hindutva की जो वैचारिक स्वीकार्यता है उसको देख रहे हैं, जिसका मैनिफेस्टेशन हम पॉलिटिकल फील्ड में भी होता हुआ देख रहे हैं। और एक Hindutva की एक बड़ी स्वीकार्यता है। मैं मीडिया जगत से हूँ, मीडिया जगत में भी एक बहुत बड़ी स्वीकार्यता है। तो एक तरफ तो ये चीज हो रही है, और दूसरी तरफ जो Bollywood है वो और ज्यादा रैपिडली जो है इसको Hindutva को नेगेटिवली दिखा रहा है, और खासकर ये सेक्रेड गेम्स सीरीज और OTT platforms पर खासकर, चाहे वो बॉबी देओल का एक वो था अभी पीछे आश्रम करके एक OTT series जो है, तो हिंदू संतों सन्यासी को आमिर खान की जो फिल्म थी उसके अंदर मजाक उड़ाया गया जो है। तो इसी तरीके से आपने इसके, तो ये जो Hindutva को और जो Hindutva के प्रतीक हैं उनको क्यों इतना ज्यादा नेगेटिव, या आपको क्या असेसमेंट है कि कहीं कोई पॉजिटिव भी कुछ दिखा रहे हैं या ओवरऑल सब मतलब नेगेटिव ही चल रहा है जो है, और क्यों?
मेरे ख्याल से देखिए कि ऐसा है कि हिंदू विचारधारा ही ऐसी है कि लोग बहुत ही शांति प्रिय और लोग एडजस्टिंग जिसे कहते हैं ना, हमारा नेचर ही एडजस्टिंग है। मैं बाय एंड लार्जेस की बात कर रहा हूँ, होंगे 1% 2% लोग होंगे, परंतु when we talk by and larges, ये प्रवृत्ति है हमारे घरों की, हमारी एक पृष्ठभूमि। और Hindutva शब्द, Hindutva is not anti Muslim by the way, ये भी मैं क्लियर कर दूं। Hindutva is not anti minority. Hindutva है कि हमारी जो कल्चरल आइडेंटिटी है, हमारी जो सोशल आइडेंटिटी है, जो उससे आइडेंटिफाई लोग कर रहे हैं, जो सैकड़ों वर्षों की जो धारा, जो हमारी विचारधारा है, उससे आइडेंटिफाई कर रहे हैं, they are all right, they could be from a different religion, it's all right, but Hindutva is not. So that's number one. Number two, ये जो प्रोजेक्शन आप जो बात कर रहे हैं, ये projection it can not be in my view, and again I am being a little speculative here, कि it can not be unsystematic. ये अनसिस्टमैटिक नहीं हो सकती। क्यों? सबसे बड़ा स्कैंडल धर्म के हिसाब से अगर देखा जाए तो जो चाइल्ड मोलेस्टेशन स्कैंडल है वो कैथोलिक चर्च में हुआ है। उसके ऊपर एक फिल्म बनी है, वो हॉलीवुड ने ही बनाई है और बड़े सटल तरीके से उन्होंने बना के उसको वो एक किनारा कर दिया। इतना बड़ा सेटलमेंट, आपको पता है उसकी सेटलमेंट बिलियन डॉलर से ऊपर की सेटलमेंट है, 7,70,000, 7,000, 7,500 करोड़ की सेटलमेंट है, आउट ऑफ कोर्ट सेटलमेंट है कि साइलेंट किया जाए लोगों को जिनके साथ मोलेस्टेशन हुई है, जिनके साथ ये हुआ, बच्चों के साथ।
तो बुराइयां हर धर्म में हैं, ठीक है जी। अगर इस्लाम रिलीजन में देख लें, जो उनके मौलवी हैं या वहां पर हैं, उसमें भी कुछ आपको लोग मिल जाएंगे, बहुत सारे लोग मिलेंगे जो मुत्ता मैरिज के ऊपर आप डिस्कशन कर सकते हैं, 50 चीजें हैं। परंतु ऐसा क्यों है कि उसके ऊपर मेन स्ट्रीम हॉलीवुड फिल्म का कभी उसके ऊपर जिक्र ही नहीं आता है? मेन स्ट्रीम होती होंगी डॉक्यूमेंट्रीज, कोई आर्टी फिल्म बनती होगी जिसको सिर्फ 10,000 लोगों ने देखा होगा। मैं मेन स्ट्रीम की बात कर रहा हूं। आज हमारे हॉलीवुड के हीरोज इतने पावरफुल हैं कि they can dictate a particular narrative, they can dictate a particular story line. If they can dictate a particular kind of a song. Today we have strong Hollywood heroes, Bollywood heroes, strong production houses who can do it. Now, why they have not chosen to do it is something which is a big question mark. Are you being anti-national by not doing so is a big question. Well, it is all right. आपने एक बड़ी स्टेटमेंट कही कि फिल्में समाज का प्रतिबिंब हैं। अगर हम कल्चरली देखें, आर्ट का मतलब ही ये है कि आप सोसाइटी को रिफ्लेक्ट करें एक दूसरे तरीके से, चाहे वो आप चित्र बना के या चलचित्र बना के, आप फिल्म को आप उसको एक आइडेंटिफाई करें, ये करें आप, it's okay. परंतु आज की डेट में इसको हम कहते हैं इंटेलेक्चुअल फास्टिडियसनेस। जो हमारे लोग इतने स्मार्ट हो गए हैं, they are not showing what is happening in society per se as an anomaly, they are showing what they want the society to be. There are anomalies in society. Anomalies are not the rules. मैं ये नहीं कहता कि कोई लिंचिंग नहीं होती होगी या मंदिर में कोई बुराई नहीं होती होगी, होती होंगी। Those anomalies are projected as routine affair. That's the problem. कि वो एक बुराई को आप ऐसे दिखा रहे हैं जैसे वो रूटीन अफेयर है। आपने आमिर खान जी की फिल्म का जिक्र किया, पीके फिल्म में वो दिखा रहे हैं कि आप शिवलिंग के ऊपर दूध मत डालिए। इस देश में मेरे ख्याल से तकरीबन ज्यादा नहीं तो मेरे ख्याल से 30 या 40 करोड़ ऐसा आदमी होगा जो कि डेली वेजर है, डेली बेसिस पे सरवाइव कर रहा है। इस देश में शांति कैसे है? शांति ऐसे है कि वो अगर एक रिक्शा वाला दिन के 300 रुपए कमा रहा है या 400 रुपए कमा रहा है, दिहाड़ी करके 500 रुपए कमा रहा है, तो उसको शाम में उसमें 20 रुपए का एक जो दूध का पैकेट लेकर वो शिवलिंग पे चढ़ा देता है, उसे होप देता है। Who are you to take away the hope from that person? What is the other alternative? You please tell me. It is requiting a dispassionate, a painful, agonized mind. It is a manner in which Shivling वहां पर वो आदमी को होप दे रहा है कि my day will be better tomorrow. मैं कुछ कल शायद 550 रुपए कमा पाऊं, या भगवान शुक्र है मैं रिक्शा चला रहा था, आज मेरे साथ कोई चोट नहीं लगी।
You can always find positives in that. Why do I have to focus on the negative कि भैया मैंने प्लास्टिक बर्बाद कर दिया, मैंने दूध बर्बाद कर दिया, फिर उस हिसाब से तो हमारे घर में एसी नहीं लगने चाहिए, ठीक है ना, वो भी बर्बादी है। गाड़ी नहीं चलानी चाहिए, गाड़ी भी बर्बादी है, ठीक है ना। फिर हज भी नहीं करना चाहिए, उसमें भी पैसा लग रहा है। फिर हमको कुछ भी, आप जो कपड़े भी महंगे पहन रहे हैं, आपको वैसे तो चाइना में ड्यूरिंग the cultural revolution लोगों के पास दो सेट कपड़ों के होते थे, एक पहनते थे एक धोते थे, वो स्टैंडर्ड इशू होता था, वो एक ट्यूनिक और एक ऊपर वो शर्ट बाहर निकले, आपने माओ ज़ेडोंग को देखा होगा, कल्चरल रेवोल्यूशन में प्रमोट करते थे उसको। तो आपको भी दो शर्ट होनी चाहिए, दो पतलून होने चाहिए, एक धो एक पहनो एक धो। फिर आपके पास 20 क्यों है, 40 क्यों है, आपके पास जूते 10 क्यों हैं, 6 क्यों हैं? ये बहुत बड़े सवाल हैं। You do not pick anomalies and make that a routine affair, and that I believe is a very, very, very negative thing which has come out of the many movies that have been made in Hindi film industry, कि वो एक anomaly को उठा के उसको रूटीन दिखाते हैं, उससे लोगों के मन में द्वेष पैदा होता है। हिंदू मुसलमान सैकड़ों सालों से एक साथ रह रहे हैं, ठीक है ना। आप उनकी भी बुराई करो, हिंदुओं की भी बुराई करो, उनकी भी अच्छाई करो और मुसलमानों की भी अच्छाई करो, सब करो, but project what is reality. आप एनॉमलीज को मत उठाइए, that's wrong, that is absolutely wrong. जैसे कि आपने वो गुजरात का जिक्र कर दिया, तो आप ये देखिए कि दंगों के ऊपर फिल्म बनाई जाती है। There have been many films which have been made on Gujarat में जो रायट्स हुए हैं, बट वो फिल्म में कभी मेरे ख्याल से वो ट्रेन वाला इंसिडेंट तो कभी जिक्र नहीं आता उसका, क्यों उसको क्यों नहीं दिखाया जाता? अगर आप ब्लैक फ्राइडे जैसी फिल्म में आप रैशनलाइज करवा सकते हैं कि भैया बॉम्ब ब्लास्ट क्यों हुए हैं, you are rationalising a bad behaviour, bomb blast करना को आप रैशनलाइज कर देते हो थ्रू अ सटल नैरेटिव। तो यहाँ तो to the best of my knowledge there is a provocation, तो वो that part is not reflected, ठीक है ना जी। मुसलमानों की जो जेन्युइन डिफिकल्टीज हैं, जो इलिटरेसी है, जो पॉवर्टी है, उसके ऊपर तो आप फिल्म नहीं बना रहे, उसको आप नैरेटिव में लेके नहीं आ रहे। और आपके भी और मेरे पहचान में हजारों मुसलमान होंगे, हमारे मित्र भी होंगे, हर मुसलमान को टोपी पहना देते हैं उसके, अरे आपके और मेरे जैसे मुसलमान हैं, उनका प्रोजेक्शन नहीं होता। आप मुसलमान लड़की जो है वो जीन्स भी पहनती है, टी शर्ट भी पहनती है, मॉडर्न भी है, बट उसको हमेशा आप उसको दिखाएंगे उस पिक्चर में। Why are you developing narratives out of anomalies? Because your objective then, I can speculate, is to alter what is happening in society, not to reflect what is happening in society. This is what I feel.
Very well said Dheeraj ji. एक अब हम भाषा के सवाल पर आते हैं, उसका भी जिक्र आपने किया है इसमें कि उर्दू में ही पोइट्री जो है वो लिखी जा रही है सारी, और इसके अलावा अभद्र भाषा का प्रयोग खासकर OTT आने के बाद जमीन की रियलिटी दिखाने के नाम पर बहुत जो है वो बड़ा है, और ये शो किया जाता है कि अच्छा ये वास्तविकता के उतनी करीब है जिसमें जितनी ज्यादा अभद्र भाषा और गाली गलौज। और उसके अलावा जो है जो कुछ समाज के तय नियम कायदे हैं, नियम कायदे कह लीजिए या जो कुछ हमारे कुछ नैतिक जो मानदंड थे उनको सिर्फ चुनौती देने के लिए चुनौती देना, या जैसे आपने कहा कि शायद एक सिस्टमेटिक पैटर्न है to alter what is happening in the society, जैसे फोर मोर शॉट्स जैसी सीरीज जो थी। और इसके साथ ही मैं भाषा के साथ ही एक और भी चीज जोड़ देता हूँ क्योंकि समय कम है अब जो है, तो वो ये है कि संजू जैसी फिल्म जो कि एक कल्ट फिल्म की तरह 2018 में आपने उसका बड़ा डिटेल में जिक्र किया, जिसके अंदर संजय दत्त उन्हें एक रिहेबिलिटेट एक तरीके से उनकी इमेज को किया गया। और
नहीं, आपने इमेज रिहेबिलिटेशन नहीं, आपने हर चीज की justification they the, which I don't think is good for my youth. आपने कहा ड्रग्स लेना, ड्रग्स इसलिए लिए जा रहे हैं क्योंकि पिता सख्त हैं, ठीक है जी। आप you are having many relationships because you believe के वो आपके लाइफ में वॉलेटिलिटी है। आप ड्रग्स लेने ले रहे, आपका एक दोस्त है वो आपको ड्रग्स दे रहा है, आपको कई सालों तक पता नहीं लग रहा है। आप घर में हथियार रख रहे हैं, वो आप लोगों को, तो एक नैरेटिव आपने, it's okay, I think as a movie आपने उसको एक प्रेजेंट कर दिया, बट उसका जो इन्फ्लुएंस है on the youth, that is a very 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 tricky thing, very tricky. तो आपने जो भाषा की बात की, आप अगर North America which sort of is the founding of the stand up comedy, वहां पर आप जेरी साइनफेल्ड को ले लीजिए, अभी जो टेलीविजन शोज कर रहे हैं जिमी फैलन को ले लीजिए, डेविड लेटरमान को ले लीजिए, जॉनी कार्सन को ले लीजिए, उन्होंने तो कभी गालियां नहीं दी। हमारा सबसे पहला स्टैंड अप कॉमेडी का जो बड़ा प्रोग्राम है, जो कि ये ऑल India, उसके नाम में उन्होंने, आप सोचिए, मैं तो नाम भी नहीं लूंगा, उसमें सिर्फ और सिर्फ गालियां हैं, और गालियां is the only humour, which means आप जोक सुना रहे हो, उसमें अगर आप माँ बहन ऐसी कोई गाली दे देते हो तो people are laughing. Is that what we have resorted to, where we cannot come up with any observational comedy or physical comedy? हमारे पुराने कॉमेडियंस थे, आप महमूद को देखिए, महमूद फिजिकल कॉमेडी करते थे, वो कैसे बात को मुंह बनाकर किसी डायलॉग को लोग हंसते थे।
हैं। जॉनी वॉकर जो है वो सिचुएशनल कॉमेडी करते थे, उसके बाद जॉनी लीवर ने भी बहुत ज्यादा उसमें उन्होंने काम किया है, उसके बाद कई और है, राजू श्रीवास्तव है सिचुएशनल कॉमेडी। बट हमारे जो लेटेस्ट है उसको एक डायरेक्शन दी जा रही है कि आप गाली use in, this has a impact on Indian and Indianness. हमारे जो लोग विदेशों में जाकर जो काम कर रहे हैं उनकी छवि के ऊपर इसका इम्पैक्ट आ रहा है। आज बड़ी बड़ी कंपनियों के सीईओ, एमडी हमारे लोग हैं। क्यों? क्योंकि हमारी उनको एक एक्सपेक्टेड है कि ये शिष्टाचार वाला आदमी है, परंतु उसको ये चोट पहुंचाई गई है। ये अच्छी बात नहीं है, ये बिल्कुल अच्छी बात नहीं है।
एक जो है वो अंतिम सवाल और जो है कि ये जो बच्चों और किशोरों पर जो फिल्मों का प्रभाव पड़ रहा है खासकर, और हुआ ये है, मुझे लगता है कि आपने जैसे कहा कि स्टडी का सेकंड पार्ट भी आप करेंगे, खासकर कोविड-19 के बाद या कोविड-19 के इस दौर में पिछले 2 साल में, चूंकि बच्चे अब फिजिकली भी बाहर नहीं जा रहे हैं, कन्फाइंड है ऑन स्क्रीन, और बहुत ज़्यादा जो है वो स्क्रीन टाइम है, और ऑब्वियसली फिल्में और OTT platforms और ये सारी वेब सीरीज, ये सारी चीज़ें देख रहे हैं, तो एक तो उनके ऊपर क्या प्रभाव जो है वो आपको क्योंकि इसको लेकर हम हमारे समाज में भी बहुत ज़्यादा चर्चा नहीं हो रही है, मेन स्ट्रीम मीडिया में भी बहुत ज़्यादा चर्चा नहीं हो रही है, ये बड़ा अनफॉर्चुनेट है मुझे लगता है। तो उनके ऊपर क्या प्रभाव पड़ रहा है, और ये आपको लगता है कोविड-19 के बाद और ज़्यादा हमें जो है वो इसको गंभीरता से लेने की जरूरत है?
नहीं, हम इसके ऊपर स्टडी कर रहे हैं जी। We are trying to study people's pattern of media diet consumption during COVID-19 and that people are having to spend time अपने घरों के अंदर जो उनको रुकना पड़ रहा है। परंतु ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, हम इसको अच्छे तरीके से शोध करेंगे। परंतु जो प्रीलिमिनरी आपको मैं बात बताऊं, OTT जो है वो अनरेगुलेटेड रहे हैं बहुत टाइम तक। रिसेंटली अभी एक्ट में थोड़ा अमेंडमेंट करके इनको रेगुलेट करने का प्रयास किया, but we are far from actually regulating. But more than regulation मुझे लगता है कि जो लोग इनको बना रहे हैं उनकी मंशा साफ नहीं है, उनकी मंशा ही प्रश्न चिन्ह है। अगर वो ट्रूली आर्टिस्ट हैं तो आर्टिस्ट का जो काम है वो तो समाज का प्रतिबिंब दिखाना या फिर समाज में ऐसी चीजें लेके आना जिससे लोगों में सोशल हार्मनी बने। दो चीजें हो सकती है ना, लोगों में हार्मनी हो, लोगों में प्यार मोहब्बत बढ़े, या फिर समाज का प्रतिबिंब दिखाना। ये एक तीसरी चीज जो की जा रही है, और OTT because unregulated है, सस्ता माध्यम है और किसी के ऊपर डिपेंडेंट माध्यम नहीं है, इसकी जो आउटकम्स निकलने वाली हैं ऑन the present generation, ये बहुत ही सीरियस होने वाली है। मैं उम्मीद करता हूं कि आप भी जहां आप लोगों को बता पाएं जो जो पॉलिसी मेकर्स हैं, they need to really scrutinize this very very carefully. बच्चों के ऊपर साइकोलॉजिकली इसके जो इम्पैक्ट्स हैं, attitude towards violence, attitude towards gun culture, attitude towards women, attitude towards rape, attitude towards establishment, attitude towards government, attitude towards institutions, ये हम स्टडी करते हैं इसको periodically. It has a very negative impact and therefore I think इसको एग्जामिन करना चाहिए।
धीरज जी, आपने इतना समय हमारे लिए निकाला, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। We are looking forward to the next part of this study and will surely discuss that. और मैं एक बार अपने दर्शकों को फिर से बता दूं, ये पुस्तक मैं आपके सामने जो है फिल्में और संस्कृति, भारतीय मूल्यों का प्रचार या दुष्प्रचार, और ये हार्ड बाउंड में है पुस्तक और ये लगभग 205 पृष्ठों की है। इसमें एक सबसे अच्छी चीज आपको ये मिलेगी, जिनकी इस विषय में और जानने में रुचि है, you have a very very extensive bibliography in this. जो एंड नोट्स हैं, जो रेफरेंसेस हैं, वो बहुत ही कमाल के हैं। और तो अगर आपकी जो है वो इसमें और अध्ययन में रुचि है तो आपको मुझे लगता है ये किताब जरूर पढ़नी चाहिए। और जैसा धीरज जी ने कहा कि ये हमारे लिए जो है वो बड़ा महत्व का विषय है, प्रासंगिक विषय है, लंबे समय तक प्रासंगिक रहने वाला है, तो इस पर चर्चा, इस पर बहस होनी जरूरी है। और इस पर जो है वो जहां भी उपयुक्त हो और समाज ही इसको एक तरीके से अगर ठीक से रेगुलेट करेगा तो करेगा, मुझे ऐसा लगता है। और अगर आपको ये एपिसोड अच्छा लगा है तो आप, मैं एक औपचारिकता कर देता हूँ कि बेल आइकन दबाएं और सब्सक्राइब करें चैनल को। और धीरज जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद और जल्दी मिलेंगे Books एंड Authors के एक नए एपिसोड में, Authors एंड Books के एक नए एपिसोड में, और एक नई किताब के साथ और एक नए लेखक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।
नमस्कार।